Wish you all a very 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 happy and prosperous Diwali. आप सभी को दीपावली की बहुत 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 सारी शुभकामनाएं। सो, uh, दिवाली आ चुकी है, uh, तो हमारे uh, जो यज्ञ के सब्सक्राइबर्स है, uh, तो उनके लिए भी एक अच्छी गुड न्यूज है एंड टाटा पावर के जो शेयर होल्डर्स है उनके लिए भी एक काफी अच्छी न्यूज है। <clears throat> थोड़ी सी आवाज में uh, हिचकिचाहट है, so please bear with that. So पहले बता देते हैं दीपावली की शुभ अवसर पे हमने हैप्पी दिवाली ये Promo Code लॉन्च किया है। आप लोगों ने देखा होगा अराउंड 10 मॉडल Portfolios हमने लॉन्च किए हैं और जो एक पॉपुलर डिमांड थी, स्पेसिफिकली जो लोग रिन्यू कर रहे थे अपने मॉडल पोर्टफोलियो सब्सक्रिप्शंस, तो उन्होंने कहा था सर हमें एक स्पेसिफिक मॉडल पोर्टफोलियो अभी चाहिए, now we have seen all your model portfolios, अब हमें उसमें से एग्जांपल ग्रोथ वाला मॉडल पोर्टफोलियो चाहिए या फिर एसआईपी इन स्टॉक वाला चाहिए या फिर वैल्यू वाला चाहिए। And to fulfil that demand हमने सारे uh, जो मॉडल Portfolios है उनको इंडिविजुअली अभी लॉन्च uh, कर दिया है, तो आप अभी इंडिविजुअल मॉडल Portfolios को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। एंड इस दीपावली की uh, दीपावली के अवसर पे हैप्पी दिवाली ये Promo Code पे आपको 50%, 50% फ्लैट डिस्काउंट हमारे सारे रिसर्च प्रोडक्ट्स पे मिल सकता है। Yes, this is the highest discounts we have given till date. और अगर आप कॉम्बो ऑफर्स के लिए जाते हो या फिर 3 साल के सब्सक्रिप्शंस के लिए जाते हो तो डेफिनेटली जो डिस्काउंट्स होंगे वो और भी ज्यादा होंगे, अराउंड 70-75% तक भी आपको वो डिस्काउंट्स मिल सकते हैं। तो प्लीज विजिट investyadnya.in और इस Promo Code का, इस लॉन्चिंग ऑफर का, इंडिविजुअल Portfolios का उसका लाभ उठाइए दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 50% कॉस्ट पे, या फिर अगर कॉम्बो ऑफर्स में 70% का डिस्काउंट आपको वहां पे मिल सकता है। तो ये रहा यज्ञ के सब्सक्राइबर्स के लिए good news. Now we will discuss कि भाई दिवाली है तो एक स्टॉक के बारे में तो डेफिनेटली डिस्कशन करना ही चाहिए हमने। मैं बहुत सारे डिस्कशंस करने वाला हूं, but to start with Diwali is a is a festival of lights. तो फिर अगर लाइट्स की बात हम करते हैं तो हमने टाटा पावर के आज इस गुड न्यूज के बारे में भी यहाँ पे बात करनी चाहिए। सो टाटा पावर में ऐसा लग रहा है कि ब्लैक रॉक ये जो ग्रुप है, so BlackRock group is going to invest around 500 to 750 million dollars, यानी अगर इसे मैं रुपीस टर्म में कन्वर्ट करता हूं तो अराउंड 3750 करोड़ टू 5625 करोड़ रुपीस का इन्वेस्टमेंट ब्लैक रॉक की तरफ से टाटा पावर के रिन्यूएबल एनर्जी का उनका जो सब्सिडरी है उसमें आ सकता है। अगर टोटल टाटा पावर का मैं मार्केट कैपिटलाइजेशन आज की घड़ी में जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं तब देखता हूं तो अराउंड 71,000 करोड़ रुपीस का ये मार्केट कैपिटलाइजेशन है, बट अगर ये इन्वेस्टमेंट ब्लैक रॉक की तरफ से सिर्फ और सिर्फ रिन्यूएबल एनर्जी बिजनेस में आ रही है, एक चीज याद रखनी चाहिए, this particular group is known for investing, मतलब प्राइवेट इक्विटी स्टेज पे इन्वेस्टमेंट के लिए काफी जाना जाता है ये ग्रुप। तो उस एंगल से अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो टाटा पावर रिन्यूएबल ये जो उनकी सब्सिडरी है, इस सब्सिडरी का अकेले का वैल्यूएशन अराउंड फाइव बिलियन डॉलर्स तक हो सकता है। Five billion dollars, one billion dollar is seven thousand five hundred crore rupees और फाइव बिलियन डॉलर की अगर हम बात करते हैं तो अराउंड thirty seven thousand five hundred crore rupees तक का ये वैल्यूएशन उस पर्टिकुलर सब्सिडरी का हो सकता है। I understand they will have some stake, वो कितना होगा I think we will come to know between ten to fifteen percent, so I think that will come out. But उसके हिसाब से अगर हम बात करते हैं तो डेफिनेटली टाटा पावर का ओवरऑल वैल्यूएशन अगर हम देखेंगे सो इसके लिए एक बहुत बड़ा बूस्ट मिल सकता है। टाटा ग्रुप ने हमने ऑलरेडी देखा है कैसे टीपीजी ने टाटा मोटर्स में एक इन्वेस्टमेंट की और उनका जो इलेक्ट्रिक व्हीकल का अकेले का वो जो एक यूनिट का वैल्यूएशन है वो around eight to nine billion dollars तक का हो गया था। तो ये भी अगर इन्वेस्टमेंट जहां तक समझ में आ रहा है, the news, uh, is out and जहां तक ये डिस्कशन हो रहा है तो it's almost final. I think the confirmation will come, uh, in coming days. तो I think that is a very positive sign. आज की घड़ी में अगर हम बात करते हैं टोटल जो साइज है या फिर कैपेसिटी है टाटा पावर की, that is around thirteen gigawatt, out of which around thirty three percent, one third of this thirteen gigawatts is, uh, is, uh, taken care by the renewable energy, जिसमें सोलार, विंड ये, uh, पर्टिकुलर, uh, प्रोजेक्ट्स आते हैं। ऑलरेडी 2.6 गीगावाट के सोलर एंड विंड प्रोजेक्ट तो आ चुके हैं, 1.2 गीगावाट की ऑर्डर बुक है। So I think things are looking quite good. और ये जो बुक है जो अभी 33, 30, 33% तक की है, तो इस बुक को टाटा पावर बाय 2030 80% तक लेके जाने वाला, लेके जाने वाला है। I think this shows की जो फोकस है वो completely renewable energy, clean energy, green energy पे फोकस्ड इनका है। अगर हम ईवी चार्जिंग स्टेशंस के बारे में बात करेंगे तो more thousand, more than 1000 EV charging stations already Tata power के हो चुके हैं, जिसमें टाइप से उनके एचपीसीएल के साथ या फिर लोढ़ा के साथ या फिर टीवीएस के साथ, टाटा मोटर्स के साथ, जेएलआर के साथ, ऐसे बहुत सारे कंपनीज के साथ इन्होंने ऑलरेडी टाई अप कर चुके हैं। Q two F Y twenty two की अगर हम बात करते हैं तो अराउंड 1500 करोड़ रुपीस का रेवेन्यू, अ, इस, अ, रिन्यूएबल एनर्जी बिजनेस से आ चुका है टाटा पावर को। और एबिटा की अगर हम बात करते हैं, earnings before interest, tax, depreciation and amortization, so that particular number is more than 700 crore rupees.
सो आई थिंक ये सारी चीजें अगर हम देखते हैं तो एक अच्छा खासा फोकस यहाँ पे नजर आ रहा है। ब्लैक रॉक के जो सीईओ है मिस्टर लैरी फिंक, उनको ग्रीन वॉरियर या फिर बिगेस्ट ग्रीन वॉरियर कहा जाता है वॉल स्ट्रीट का, और उनका फोकस अभी टाटा पावर पे नजर आ रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि they will not stop at this particular investment. I think the types और journey of investment will continue in coming days. उनका एक टारगेट था, उन्होंने एक ये ग्रीन एनर्जी फंड रेज करने का अराउंड 2.5 बिलियन डॉलर का उनका टारगेट था, बट उसमें जो सब्सक्रिप्शंस आए that has come around 4.8 billion dollars, और उसमें जो इन्वेस्टमेंट करने वाले लोग हैं these are not retail investor, these are institutional investors. तो यहाँ पे ईएसजी पे एक जो फोकस हमें नजर आता है इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स की तरफ से, आई थिंक वो यहाँ पे काफी खरा उतरता हुआ नजर आ रहा है। So it's a big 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 positive for Tata Power shareholders, Tata Power investors. I don't know कि ये एक दो दिन, तीन चार पांच दिन में क्या होने वाला है, या फिर वीक्स में क्या होने वाला है, या फिर आने वाले मंथ्स में क्या होने वाला है टाटा पावर के शेयर प्राइस के साथ। But if you ask me about the next five years, ten years और नेक्स्ट टू थ्री डिकेड्स, तो मुझे लगता है वो स्टोरी काफी अच्छी तरीके से बिल्ड हो रही है। ऑलरेडी कंपनी ने एक विजन दे दी है, by 2030 they want to have 80% of their book power की जो प्रोडक्शन है वो ग्रीन एनर्जी, क्लीन एनर्जी से होना चाहिए। So this is a big positive for the shareholders, that's what I feel. So मैं आशा करता हूं कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। दोस्तों investyadnya डॉट इन को विजिट करना मत भूलिएगा और वहां जाके हैप्पी दिवाली ये Promo Code यूज कीजिएगा and get 50 to 70% discount. 50% तो फ्लैट डिस्काउंट इंडिविजुअल प्रोडक्ट्स पे है ही, अगर कॉम्बो ऑफर्स 3 साल के सब्सक्रिप्शंस के लिए जाते हो तो डिस्काउंट काफी ज्यादा भी हो सकता है। मैं आशा करूंगा आप जरूर investyadnya डॉट इन को विजिट करके ये सब्सक्रिप्शंस लोगे। तो ऐसे वीडियोस के लिए चैनल पे बने रहिए और नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए दोस्तों। जय हिंद।